असलाम वालेकुम नई सुबा के इंटिपेंटेंट लिविंग प्रोग्राम के आडियो लेर्णिंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूँ आईशा एहमद आज हम आपको आलू भोंडास बनाना सिखाएंगे आलू भोंडास बनाने के लिए जिन अज़्जा की जरुवत है उसमें सबसे पहले तो आपको उसका बैटर तयार करना है कोटिंग के लिए तो उसके लिए बेशन दो कप, कॉन फ्लार एक कप, सोडा चुटकी भर, अजवाइन हाफ टी स्पून, जीरा एक टेबल स्पून, नमक डेर टेबल स्पून या हस्बेजायका, सुर्ख मिर्ज एक टेबल स्पून, कुटी लाल मिर्ज आधर टी स्पून, पिसी काले मिर्ज हाफ टी स्पून, बारीक चौप हराधनिया और पुदीना हाफ पंच, बारीक चौप हरी मिर्चे तीन से चार अधर, तरकीब, तमाम मसालों को एक बड़े से बरतन में डाल कर, पानी के साथ अच्छी तरह घोल के एक गाड़ा लिक्विट तयार कर लें, लिक्विट ऐसा ह होना चाहिए कि अगर आप उसमें उंगली डालें तो उंगली के ऊपर ठहर जाए, यानि जब आप इसमें आलू के बॉल्स बना के डालें तो उसके ऊपर एक मोटी सी लेयर चर जानी चाहिए, अब आलू की बॉल्स बनाने के लिए जनज्जा की जरूरत है, उसमें आदा क किलो आलू उबले हुए काली मिर्च एक टी स्पून हरी मिर्च हाफ टीस्पून उबले आलूं को चील कर अच्छी तरह से मैश कर ले उसमें हरा धनिया, पुदीना, हरी मर्चे और तमाम खुश्क मसाला चाथ के साथ दो चौप की हुए प्यास भी शामिल करने दो चौप की हुए प्यास को शामिल करके आलमों को अच्छी तरह मिक्स करके इसके गोल गोल राउंड्स तैयार करने के बाद बिल्कुल बॉल की शकल के होने चाहिए ना जादा बड़ी बॉल हो ना जादा छोटी बॉल हो बिल्कुल दर्मियाने गोले तयार करें और टाइट से हाथ से दबा दबा के उसको बनाए इसके बाद बेशन की लिक्विट में इसको डिप करके डीप फ्राइ करें कडाही को आदा ओयल से भर दें पहले तेज आँच पे कडाही को गरम करें उसके बाद फिर दर्मियानी आँच पर छोड़ दे दर्मियानी आँच करने के बाद आप इसमें एक एक आलू के बॉल को उठा के बेशन के लिक्विट में डिप करके कडाही में डालते जाएं आंच दर्म्यानी रहने पर वो खुद बखुद आहिस्ता आहिस्ता पकना शुरू हो जाएंगे जब एक साइट पक जाये तो उसकी साइट चेंज करने साइट तबदील करने के बाद फिर उसको पकाने के लिए छोड़ दे जब हलका गोल्डन कलर आ जाये और पकनी की खुश्बू आने लगे तो इसको निकाल कर बटर पेपर या टिशू पेपर रखीवी प्लेट के ओपर पहला दें अब इन पकोड़ों को कैचप या फिर चिली गार्लिक सॉस के साथ गरम गरम पेश करें तो ये थी हमारी आज की रेसिपी अगरी रेसिपी के साथ दुबारा हासर होंगे तब तक के लिए अला हाफिज